Hello everyone, I am Riddhi, you watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। आज बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे, अगर आप एक makaut स्टूडेंट है तो ये आपको ज़रूरी जानना चाहिए कि ugc से एक्चुअली आपको क्या बोला गया है। क्या ये कंफर्म है कि आप लोगों का जो जुलाई सेशन में एकेडमिक सेशन था, न्यू सेशन, वो सितंबर में होगा, या आप लोगों का कॉलेज का बोलिए, यूनिवर्सिटी का बोलिए, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर है तो आप लोगों का क्या ऑनलाइन एग्जाम होगा, और अगर आप लोगों का ऑनलाइन एग्जाम ना हुआ तो क्या आप लोगों का एग्जाम पेन एंड पेपर में होगा। ये एक कंफर्म न्यूज़ है या नहीं वो भी आपको बताएंगे, और अभी तक आप लोगों का ugc से कुछ बताया नहीं बताया है वो भी आपको बताएंगे, और ये लास्टली आपको बताएंगे कि कब तक ugc आपका नया नोटिस पब्लिश करेगा। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो का अंत तक जरूर देखना। और एक बात बोलना चाहूँगा, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको makaut हो, अदर यूनिवर्सिटी हो, कोई भी इंफॉर्मेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो ये रहा वो नोटिस जो पब्लिश किया गया था 25/4/2020 को, मतलब 25 तारीख को। तो यहाँ पे क्या बोला गया है हम लोग इजीली जानेंगे। तो सबसे पहला जो हम लोगों का क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन था कि आप लोगों का जो ugc का पैनल्स कुछ दिन पहले अनाउंस किए थे वो क्या एकदम कंफर्म है, मतलब जुलाई सेशन में आप लोगों का एग्जाम ना हो के, आप बोल सकते हैं एकेडमिक सेशन चालू ना हो के वो चालू होगा सितंबर में। एंड लास्टली अगर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है तो कॉलेज एग्जाम ले सकता है ऑनलाइन में, अदरवाइज पेन एंड पेपर में लॉकडाउन खत्म होने के बाद एग्जाम होगा। ये एक्चुअली दोनों पैनल से आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं इन्फॉर्म किया गया था ugc को। अब हम लोग आते हैं कि ये एकदम कंफर्म है, ये होगा या नहीं होगा। देखिए यहाँ पे लास्ट बार आप पैरा अगर आप पढ़े तो आपको पता चलेगा, It is further clarified that both the committees have submitted their reports on 24th April 2020 to ugc. आप दोनों कमेटी जो तैयार किए गए थे वो सबमिट किए हैं अपना, आप बोल सकते हैं रिपोर्ट ugc पे 25 अप्रैल को। The report will be discussed in ugc commission meeting and based on the decision of the commission, not आप बोल सकते हैं जो कमिटीज तैयार किया गया था, जो कमीशन डिसाइड करेगा लास्ट में, आप एक मीटिंग बैठाने के बाद वो डिस्कस करने के बाद क्या ये रिपोर्ट्स एकदम फाइनल अनाउंस होगा या नहीं, then ugc will issue guidelines. आप बोल सकते हैं ugc अभी तक ये आपको नहीं बोला है कि जो वो दो कमिटी से बोला गया है वो एकदम लाइन बाय लाइन फॉलो किया जाएगा। तो आप कंफर्म मत पकड़िए कि जो बोला गया है वो एकदम फॉलो होगा, पर मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज है कि आप फॉलो होगा। ugc से अभी भी कुछ नहीं बोला गया है। अब अगर हम लोग आए कि ugc से फाइनली कब हम लोगों को बताया जाएगा, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में लिखा है next week to the universities and the colleges regarding the measures to be taken for the current academic session as well as next academic session in the larger interest of the student community. मतलब नेक्स्ट वीक में आपको बोला जा सकता है, यहाँ पे लिखा है नेक्स्ट वीक मतलब का अब का ये नोटिस आया था 25 तारीख को, मतलब सात दिन आप आगे कर लीजिए, तो जो डेट आता है वही डेट में आप लोगों का मैक्सिमम पॉसिबिलिटी से नोटिस आएगा। तो उस दिन आप बोल सकते हैं तक आप लोगों को इंतज़ार करना पड़ेगा, वन वीक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा। अभी ugc से मीटिंग होगा, फिर मीटिंग होने के बाद वो डिस्कस किया जाएगा, जो पैनल से आप बोल सकते हैं रिक्वेस्ट किया गया है वो डिस्कस करने के बाद लास्ट में डिसाइड किया जाएगा क्या वो फॉलो किया जाएगा। तो अभी तक आप कंफर्म मत पकड़ लीजिए कि आप लोगों को जो बोला गया एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है, अभी तक हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं बोला गया है। एंड ugc लास्ट रिपोर्ट आप बोल सकते हैं अपडेट करेंगे अभी भी पाँच दिन बाद, मतलब आज आप बोल सकते हैं सत्ताईस तारीख है, तो अभी भी पाँच दिन बाद आप लोगों का नोटिस आएगा। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मस्त बताना, वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक, शेयर मस्ट करना, और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको makaut रिलेटेड हर एक वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो का यही पेंट करते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।